चलिए आज बनाते हैं dum aloo. तो सबसे पहले हमें एक साइज़ के आलू निकाल लेना है और अच्छे से धो लेना है ताकि मिट्टी ना हो आलू में। और छिलका अगर आप चाहे तो पूरा निकाल सकते हैं, नहीं तो थोड़ा थोड़ा। तो चलिए अब कुकर में सीटी लगा देते हैं। तो मैंने एक कप पानी दिया है और आधा चम्मच नमक। एक सीटी लगाना है, ज़्यादा नहीं। ये देखिए, चलिए अब ठंडा होने के बाद हम आलू को निकाल देते हैं एक बर्तन में। पानी हम छान लेंगे आलू से। तो चलिए उसी कुकर में अब एक कप पानी डाल देते हैं। दो प्याज लच्छा कटा हुआ और एक टमाटर दिया है। आधा चम्मच नमक देंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीन तेज पत्ता और दो चम्मच के आसपास सरसों का तेल दे देंगे। अब चलिए कुकर पे सीटी लगा देते हैं मसाला। दो सीटी लगाना है हमें। चलिए अब इसको हम ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में मसाला बना लेंगे। लेकिन याद रखिए मसाला को बहुत ही अच्छे से ठंडा करने के बाद ही आपको मिक्सी चलाना है। ये देखिए मसाला बन गया है। सरसों का तेल ऐड कर देंगे। तेल आपको बहुत ही कम देना है, कम ऑयल में हम खाना बनाएंगे। और ये देखिए आलू को इस तरह से ब्रेक कर लेना है, छेद कर लेंगे टूथपिक से बहुत ही अच्छे से, आर पार हो जाना चाहिए ताकि मसाला अच्छे से आलू के अंदर जाए। आप अगर कम छेद करेंगे तो मसाला आलू के अंदर नहीं जाएगा। ये देखिए अब आलू को हमें बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है, बिल्कुल लाल करारा। ये देखिए फ्राई हो गया है। अब हम तेल को निकालते हुए आलू निकाल लेंगे और दोबारा जो बचा आलू है उसको भी हम दे देंगे। सेम वैसे ही फ्राई करेंगे लाल करारा। ये देखिए हो गया है। तो चलिए अब आलू को हम निकाल लेते हैं। बचे हुए तेल में चलिए अब लगाते हैं तड़का। तो दो सूखा मिर्च दिया है और कुछ खड़े मसाला, जीरा, सौंफ, एक चुटकी हींग दिया है। फ्यू सेकंड हमें फ्राई करना है, गैस हमें धीमी रखना है। आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। अच्छे से फ्राई करना है करीब एक से डेढ़ मिनट तक कि कच्चापन का महक ना हो, क्योंकि प्याज टमाटर ऑलरेडी पहले से पका हुआ है, हमने सिजा लिया है। तो हमें अदरक लहसुन को बहुत ही अच्छे से फ्राई करने के बाद एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर दे देंगे। हल्दी पाउडर को भी 30 सेकेंड मसाला के साथ हम पकाएंगे। आधा चम्मच जीरा धनिया पाउडर दे दिया है, घर का बना हुआ मसाला है। चलिए 20-30 सेकंड हम फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद हम दे देंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। बढ़िया से 20-30 सेकंड फ्राई करेंगे। अब हम दे देंगे प्याज टमाटर वाला पेस्ट ऐड कर देंगे और 8 से 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे बहुत ही अच्छे से पकाएंगे मसाला को। ये देखिए छोड़ देते हैं अब 8 से 10 मिनट तक। ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो चलिए अब हम एक कप पानी ऐड कर देते हैं। ग्रेवी को बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे तीन से चार मिनट तक।
ये देखिए ग्रेवी बहुत ही अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो चलिए अब हम आलू ऐड कर देते हैं। पाँच छः मिनट छोड़ देंगे आलू ग्रेवी को साथ में बॉईल होने के लिए कि अच्छे से ग्रेवी पके और आलू भी अच्छे से सीज जाए। थोड़ा कसूरी मेथी भी ऐड कर देंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स करके आप स्टीम लगाने के लिए छोड़ देते हैं पाँच से छः मिनट। बन गया है dum aloo. तो चलिए अब हम धनिया पत्ता दे देते हैं थोड़ा। जो आपको ग्रेवी दिख रहा है ये भी बहुत कम हो जाएगा। तो चलिए हम सर्व कर लेते हैं एक बाउल में।